Hello and welcome to Magnet Brains Hindi. मैं हूं आपका दोस्त और आपका होस्ट अनिल पाटीदार। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हम लोगों ने bihar board का सिलेबस शुरू कर दिया है और bihar board के अंतर्गत कक्षा आठवीं के सामाजिक विज्ञान में हम लोग पढ़ रहे हैं हमारा भूगोल। भूगोल जिस किताब का नाम है हमारी दुनिया, हमारी दुनिया की यूनिट नंबर चार तक हम लोग सब कुछ खत्म कर चुके थे और आज बारी आती है यूनिट नंबर फाइव की। यूनिट नंबर फाइव के अंतर्गत हमने एक टॉपिक पढ़ लिया है और आज दूसरे टॉपिक की चर्चा करने वाले हैं। तो आज का हमारा टॉपिक रहेगा यूनिट नंबर फाइव यानी इकाई नंबर पाँच, जिसका नाम है मानव संसाधन। तो मानव संसाधन के अंतर्गत आज हम लोग बात करने वाले हैं जनगणना 2011 के बारे में। 2011 में दोस्तों लास्ट जनगणना हुई थी और कमाल की बात तो ये है कि हर 10 साल में जनगणना होती है। जैसे कि लास्ट क्लास में हमने आपसे बात की थी कि कुछ पहली जनगणना जो हुई थी वो अठारह सौ इक्यासी के आसपास हुई थी। उसके बाद से लगातार हर 10 साल में जनगणना होती रहती है और आज़ादी के बाद भी लगातार जनगणना उसी क्रम में चालू रही और 2011 में लास्ट जनगणना हुई थी। क्योंकि 2021 में जनगणना होनी थी लेकिन कुछ कारणों की वजह से वो नहीं हो पाई। तो हम लोग बात करते हैं 11 जनगणना की। 2011 में एक्चुअल में डेटा हमें क्या प्राप्त हुए थे। तो सबसे पहली बात जनगणना को लेकर। अच्छा, जनगणना में एक्चुअल में होता क्या, पहले मैं आपको साफ साफ बात बता दूं कि जनगणना में केवल लोगों को गिना ही नहीं जाता, जबकि इसके अलावा दूसरे आंकड़े भी तैयार किए जाते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल लिंगानुपात कितना है, यानी महिलाओं की संख्या पुरुषों की संख्या के मुकाबले कितनी है, यानी सेक्स रेशियो देखा जाता है। इसके अलावा पढ़े लिखे लोगों की संख्या कितनी है, यानी साक्षरता लिटरेसी रेट को भी देखा जाता है कि देश में साक्षरता कितनी है, पुरुष साक्षरता कितनी है और महिलाएं साक्षरता कितनी है। यहाँ तक भी यहाँ तक कि मातृ मृत्यु दर और मोर्टल इन्फेंट इन्फेंट रेट जो होती है उसको देखा जाता है। इसके अलावा इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट जिसको हम लोग बोलते हैं शिशु मृत्यु दर, यानी जो बच्चे छः साल की उम्र से कम उम्र में मर जाते हैं, जिनकी डेथ हो जाती है, तो छोटे शिशु लिंगानुपात भी देखा जाता है, उनकी डेथ रेट कितनी है वो भी देखा जाता है। वहीं माताओं की डेथ डिलीवरी के दौरान कितनी हुई वो भी इसमें देखा जाता है। लेकिन इन सारे आंकड़ों की चर्चा हम यहाँ पर नहीं करने वाले, हम लोग कुछ विशेष आंकड़ों की चर्चा करेंगे। आइए एक एक करके देखते हैं कि क्या खास है 2011 की इस जनगणना में। सबसे पहले मैं आपको कमाल की बात बताना चाहता हूँ कि Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको सभी प्रकार के वीडियो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करता है। दोस्तों, आप चाहें तो हमारे वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर या फिर हमारे यूट्यूब चैनल पर जाकर इन सभी वीडियो का बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट यानी निःशुल्क आनंद उठा सकते हैं, क्योंकि दोस्तों ये हमेशा ही आपके लिए निःशुल्क रहेगा। आइए बढ़ते हैं, मुद्दे की बात करते हैं। वर्ष 2011 में संपन्न जनगणना के अनुसार भारत जनसंख्या, भारत की जो जनसंख्या वो कितनी थी? वो थी 121 करोड़ एक लाख तिरानवे हजार चार सौ बाईस, यानी 121 करोड़ 121 करोड़ एक लाख तिरानवे हजार चार सौ बाईस भारत की टोटल जनसंख्या थी, जिसमें अगर खाली पुरुष की जनसंख्या को ही अगर हम लोग कैलकुलेट करें तो वो थी बासठ करोड़ सैंतीस लाख चौबीस हजार दो सौ अड़तालीस। बासठ करोड़ जनसंख्या हम लोग ओवरऑल अगर मोटे तौर पर भी गिने तो पूरे देश में 2011 की जनगणना के हिसाब से बासठ करोड़ लोग जो हैं वो पुरुष हैं, जबकि महिलाओं की संख्या की बात करें तो अट्ठावन करोड़ चौंसठ लाख यानी साढ़े अट्ठावन करोड़ जो है वो महिलाएं हैं भारत में। अट्ठावन करोड़ चौंसठ लाख उनहत्तर हजार एक सौ चौहत्तर ये टोटल पॉपुलेशन है महिलाओं की। दोस्तों ये अकॉर्डिंग टू 2011 है। 2021 तक जनगणना में काफ़ी बदलाव आया है और मैं आपको बता दूं कि सरकार ने अभी हाल ही में डेटा रिलीज किया है और सरकार ने बताया है कि वर्तमान में महिलाओं की संख्या पुरुषों से ज़्यादा हो चुकी है भारत में। तो ये कुछ लोगों को लगता है कि ये कैसा डेटा है, ऐसा तो हो ही नहीं सकता, लेकिन ये रियलिटी है। बहुत जो जितने भी हॉस्पिटल्स वगैरह के जो डिलीवरी के डेटा आए हैं इनके अकॉर्डिंगली सरकार ने ये डेटा बनाया है। तो 1000 मेल पर यानी पुरुषों पर अब वर्तमान में 1020 महिलाएं हैं। तो दोस्तों बहुत अच्छा एक इम्प्रूवमेंट है जो 2011 में नहीं था। जैसे कि आप देख पा रहे हो कि बासठ करोड़ पुरुष थे और अट्ठावन करोड़ महिला थी, तो कितना डिफरेंस आ रहा था यहाँ पर, जो कि अब जाके कम हुआ है। जबकि 2001 में अगर जनसंख्या की बात करें, 2001 की तुलना में जनसंख्या कितनी बढ़ी है, तो हम यहाँ से देख सकते हैं कि 2001 में हमारी जनसंख्या बराबर एक करोड़ हो गई थी और यहाँ पर हमारी जनसंख्या, क्षमा करें, 100 करोड़ हो चुकी थी और 100 करोड़ 2 लाख जनसंख्या के आसपास, 28 लाख जनसंख्या के आसपास हमारे यहाँ हो गई थी। तो हम हम 100 करोड़ हुए थे 2001 में, जबकि 2021 में हमारे पास काफ़ी जनसंख्या बढ़ चुकी थी। तो 100 करोड़ दो लाख सत्तासी हज़ार ऐसा कुछ जनसंख्या हमारे पास यहाँ पर मिलती है। देखो 102 करोड़ हो चुकी थी, तो 102 करोड़ के अलावा 121 करोड़ यहाँ पर बढ़ी है, तो लगभग 18 करोड़ जनसंख्या बढ़ चुकी थी देश में। वो भी कितने साल में, 10 साल में 18 करोड़ बढ़ी है। तो आप सोच सकते हैं कि एक साल में कितनी बढ़ी होगी, तो एक साल में 1.8 करोड़ बढ़ी होगी। तो एक करोड़ अस्सी लाख जनसंख्या पर ईयर इंडिया में बढ़ जाती है। और इसमें से जो 2011 की जनगणना की, एक की जनगणना की बात करें ना दोस्तों, तो तिरपन करोड़ जनसंख्या थी पुरुषों की, वही महिलाओं की 49 करोड़ थी। तो यहाँ पर भी डिफरेंस आप देख सकते हैं कि 2001 में भी महिला और पुरुष की संख्या में काफ़ी डिफरेंस यहाँ पर था। सबसे ज़्यादा जनसंख्या 2001 में भी उत्तर प्रदेश में थी और आज भी 2011 में भी उत्तर प्रदेश में है। और अगर 2022 में भी आपसे कोई पूछेगा तो उत्तर वही रहेगा, उत्तर प्रदेश में भारत में सबसे ज़्यादा जनसंख्या है। अगर 2011 के डेटा की बात करें तो 19 करोड़ पंचानवे लाख, मतलब लगभग 20 करोड़, 19 करोड़ पंचानवे लाख लोग जो है वो उत्तर प्रदेश में रहते हैं। और दूसरे स्थान जो आता है वो आता है महाराष्ट्र का। तो महाराष्ट्र में दूसरे नंबर पर सबसे ज़्यादा जनसंख्या है और वो है 11 करोड़ 21 लाख। आप सोच सकते हैं कितना डिफरेंस है। पहला राज्य 20 करोड़ पे पहुंच चुका है, सबसे जनसंख्या वाला राज्य 20 करोड़ के आसपास पहुंच गया, लेकिन दूसरा राज्य वो 11 करोड़ पे ही है। तो कितना डिफरेंस, यानी यूपी की जनसंख्या वाकई में काफी ज्यादा है।
इसके अलावा बात करें सबसे कम आबादी वाले राज्य की बात करें कि सबसे कम जनसंख्या कौन से राज्य में है, तो भारत का एक छोटा सा राज्य है जिसका नाम है सिक्किम, और सिक्किम में टोटल जनसंख्या दोस्तों छह लाख सात हजार है। तो छह लाख जनसंख्या को लेकर के मामले मतलब सबसे कम जनसंख्या के मामले में सिक्किम का नंबर आता है, यहाँ पर सबसे कम ही जनसंख्या पाई जाती है। अगर हम ये तो होगी राज्यों की बात, देखिए आपसे अगर डेटा पूछा जाए तो राज्यों का डेटा अलग पूछा जाता है, जबकि केंद्र शासित प्रदेशों का डेटा अलग पूछा जाएगा। अगर हम लोग केंद्र शासित प्रदेश की बात करें तो केंद्र शासित प्रदेशों में सबसे अधिक आबादी चंडीगढ़ की है। दोस्तों ये डेटा मैं 2011 की जनगणना के हिसाब से बता रहा हूँ, नहीं तो वर्तमान में आपसे कोई पूछेगा तो फिर वो डेटा जो है चंडीगढ़ आबादी की बात करें तो वो चंडीगढ़ से ज़्यादा आबादी जो है वो जम्मू एंड कश्मीर में मिलेगी, क्योंकि जम्मू कश्मीर पहले राज्य हुआ करता था, आजकल यूनियन टेरिटरी है, तो उसमें जनसंख्या तो वाकई में ज़्यादा होगी। और आबादी सबसे कम की बात की जाए यूनियन टेरिटरी में तो लक्षद्वीप पे सबसे कम आबादी है, आज भी है। और हमको डेटा जो है वो किताब के हिसाब से ही चलना है, हम उसके बाहर नहीं जा सकते। तो किताब की माने, जिस किताब को आप पढ़ रहे हैं उसकी माने तो केंद्र शासित प्रदेशों में सबसे अधिक आबादी 2011 की जनगणना के हिसाब से चंडीगढ़ की है, जबकि सबसे कम आबादी जो है वो लक्षद्वीप की है। और आबादी के दृष्टि से अगर ये टोटल पॉपुलेशन की बात की जाए तो भारत पूरे विश्व में चीन के बाद दूसरे नंबर पर आता है। चीन की जनसंख्या दुनिया में सबसे ज़्यादा है, वो हमसे भी ज़्यादा जनसंख्या के साथ में आगे है। वहीं भारत की जनसंख्या चीन से दूसरे नंबर पर, मतलब चीन के बाद भारत दूसरा सबसे बड़ा देश है। और अगर टोटल जनसंख्या की बात की जाए, अगर पूरे दुनिया की जनसंख्या को हम लोग 100 परसेंट मान ले तो 100 परसेंट जनसंख्या में से केवल भारत की ही बोले तो 17.5 परसेंट है, 17.8 परसेंट जनसंख्या टोटल दुनिया की जनसंख्या का भारत में रहती है। तो इसका मतलब चाइना के पास ज़्यादा होगी, तो चाइना के पास दुनिया की टोटल जनसंख्या की लगभग 19 प्रतिशत जनसंख्या वहां पर रहती है। तो भारत में 7.5, ये ध्यान रखना, सत्रह, 17.5 यानी साढ़े सत्रह परसेंट जनसंख्या दुनिया की यहाँ निवास करती है। भारत में जनसंख्या की वृद्धि दर जो है वो 25.7 परसेंट है, 25 परसेंट जनसंख्या वृद्धि दर, तो काफ़ी ज़्यादा वृद्धि दर हमारे यहाँ पर है। और वर्ष 2011 से 1 से 11 के बीच में ये वृद्धि दर थोड़ी कम भी हुई है। ऐसा नहीं है कि सत्ताईस पहले यही थी, पहले इससे भी ज़्यादा हुआ करती थी, लेकिन धीरे धीरे 10 साल में 2001 से 2011 में जनसंख्या वृद्धि दर कम हुई है। और 2011 से 2021 के बीच में अगर जनगणना आती भी तो वृद्धि दर काफ़ी कम हो चुकी है। और हमारे देश में जनसंख्या उतनी तेज गति से नहीं बढ़ रही जो पहले बढ़ा करती थी, अब काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर जो है नियंत्रण हो चुका है। भारत की कुल जनसंख्या लगभग 10 साल में कितनी बढ़ी है, 18.1 करोड़ वृद्धि हुई है, दो दस साल में इतनी बढ़ गई है। और जनसंख्या वृद्धि की जो दर है वो 3.90 परसेंट कम हुई है। मतलब अगर मैं 25.7 परसेंट वृद्धि दर आपको बता रहा हूँ, 25 ही मान ले अगर हम लोग, तो कुल मिलाकर के पिछले 10 साल से पहले यानी 2011 में 25 परसेंट थी अगर ग्रोथ रेट और वृद्धि दर, तो 2001 में उससे 3.90 परसेंट ज़्यादा थी, मतलब लगभग 4 परसेंट ज़्यादा थी। तो 25 यहाँ पर तो लगभग अट्ठाईस, साढ़े अट्ठाईस परसेंट के आसपास वहाँ पर वृद्धि दर रही होगी, इतनी ज़्यादा वृद्धि दर वहाँ पर थी। उत्तर प्रदेश एवं महाराष्ट्र की जनसंख्या का अगर जोड़ दिया जाए, उत्तर प्रदेश की जनसंख्या उन्नीस दशमलव नाइन फाइव करोड़ है, मतलब 20 करोड़ है, और वहीं महाराष्ट्र की जनसंख्या ग्यारह दशमलव टू वन करोड़ है, यानी ग्यारह दशमलव दो एक इक्कीस लाख है, ग्यारह करोड़ इक्कीस लाख। इन दोनों को जोड़ दिया जाए तो 11 करोड़ प्लस 20 करोड़ को जोड़ ली जाए तो ये अमेरिका की टोटल पॉपुलेशन से भी ज़्यादा है। तो केवल दो ही राज्य अमेरिका से आगे निकल सकते हैं जनसंख्या के मामले में। ये आंकड़े बार बार ऐसे बता के इसलिए दिए गए हैं ताकि इससे आपको इस इस चीज़ की गहराई पता चले कि वाकई में जनसंख्या किस हद तक भारत में बढ़ चुकी है। दूसरे देशों से जब तक तुलना नहीं करेंगे तब तक हम जनसंख्या की वृद्धि दर को और जनसंख्या जो है देश की उसको नहीं समझ पाएंगे। अब एक तालिका के माध्यम से दुनिया के बड़े-बड़े जो पांच देश हैं सबसे ज़्यादा जनसंख्या रखने वाले, उन देशों की चर्चा करने वाले हैं और ये भी बात करने वाले हैं कि दुनिया की टोटल पॉपुलेशन में, दुनिया की जो कुल जनसंख्या है उसमें इन देशों का हिस्सा कितना है, मतलब इन देशों में कितना परसेंट जनसंख्या रहती है। आइए बात करते हैं इस तालिका की। तो विश्व के सबसे बड़े-बड़े पांच देश जनसंख्या के हिसाब से, ठीक है। पहला आपका पहला नंबर आता है किसका? चाइना का आता है। चीन दुनिया का सबसे ज़्यादा पॉपुलेटेड यानी सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला देश है, जिसकी टोटल जनसंख्या पूरे विश्व की अगर 100% मान लूँ मैं तो पूरे दुनिया की 19.4 यानी 19.4% है। तो दुनिया की कुल जनसंख्या का 19.4% जनसंख्या चाइना में रहती है। जबकि भारत की बात करें जो दूसरे नंबर पर आता है, इसकी बात करें तो भारत में दुनिया की कुल जनसंख्या का 17.5% जनसंख्या यहाँ पर मौजूद है। तो दुनिया की कुल जनसंख्या का 17.5 यहाँ पर मौजूद है। और वहीं बात की जाए संयुक्त राज्य अमेरिका की, यूएसए की बात की जाए तो यूएसए में 4.5% टोटल पॉपुलेशन है पूरी दुनिया की, तो पूरी दुनिया की 4.5 यहाँ पर है। और इंडोनेशिया की बात करें तो इंडोनेशिया में 3.8% है। वहीं ब्राज़ील को अगर हम लोग कैलकुलेट करें, ब्राज़ील जो कि दुनिया में पांचवें नंबर पर आता है सबसे बड़ा देश, तो ब्राज़ील की जनसंख्या टोटल दुनिया की जनसंख्या की 2.8% है, 2.8% यहाँ की जनसंख्या है। तो इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि भारत और चाइना के पास टोटल जनसंख्या का कितना परसेंट है। तो अगर मैं इसको ओवरऑल भी जोड़ लूँ, अगर मैं इसको 19% इसको 17% जोड़ूँ दोनों को, तो 1917 आप जोड़ ही सकते हैं कितना होता है।
तो लगभग ये 36 परसेंट के आसपास आपको मिलेगी। 36 परसेंट के आसपास जनसंख्या हमारे पास यहाँ पर मौजूद है। और अगर इनको भी जोड़ लिया जाए तो 37 परसेंट होती दोस्तों। 37 परसेंट, एक तिहाई से भी ज़्यादा जनसंख्या, पूरे विश्व की जनसंख्या इन दो ही देशों में पाई जाती है और दोनों पास पास भी है, एक ही एरिया के आसपास मिलते हैं। अगर हम लोग भारत के राज्यों की बात करें, अब दूसरी तालिका में हम लोग बात करने वाले हैं भारत के राज्यों की, कि भारत में वो टोटल पहले नंबर के 10 राज्य जो सबसे ज़्यादा जनसंख्या रखते हैं, तो सबसे शीर्ष पर जो नाम आता है वो आता है उत्तर प्रदेश, क्योंकि भारत के उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा जनसंख्या है। और वो जनसंख्या कितनी है? वो है उन्नीस करोड़ पंचानवे लाख इक्यासी हज़ार चार सौ सतहत्तर। उन्नीस करोड़ पंचानवे लाख इक्यासी हज़ार चार सौ सतहत्तर। तो कुल मिलाकर के ये जनसंख्या जल्द ही बीस करोड़ पास कर कर गई होगी। महाराष्ट्र जो दूसरे नंबर पर आता है उसकी जनसंख्या है ग्यारह करोड़ तेईस लाख बहत्तर हज़ार नौ सौ बहत्तर यहाँ पर लोग रहते हैं। और अगर आपके बिहार की बात की जाए तो हमें अपने अपने राज्य से मतलब अपने राज्य की जनसंख्या तो आपको पता होना ही चाहिए। तो अगर अपने बिहार की बात करें तो बिहार में जनसंख्या दस करोड़ अड़तीस लाख चार हज़ार छः सौ सैंतीस है। तो कहीं ना कहीं दस करोड़ के आसपास यहाँ पर पॉपुलेशन पहुँच चुकी है। और 2011 का डेटा है दोस्तों, ये 2011 के हिसाब से पॉपुलेशन है। और 2022 में तो आप समझ ही चुके होंगे कितनी जनसंख्या यहाँ पर बढ़ चुकी होगी। पश्चिम बंगाल का अकेले की बात करें तो पश्चिम बंगाल की जनसंख्या नौ करोड़ तेरह लाख सैंतालीस हज़ार सात सौ छत्तीस यहाँ पर लोग रहते हैं टोटल। और आंध्र प्रदेश की बात की जाए तो आंध्र प्रदेश में यहाँ पर आठ करोड़ छियालीस लाख पैंसठ हज़ार पाँच सौ तैंतीस लोग रहते हैं। दोस्तों आपको पता है 2011 का डेटा है, तो आंध्र प्रदेश का जब डेटा आया होगा तो आंध्र प्रदेश और तेलंगाना दोनों को मिलाकर आया है। इसका मतलब आंध्र प्रदेश की जो टोटल जनसंख्या पर दिखाई गई, अब अगर आंध्र प्रदेश की जनसंख्या दिखाने को बोलोगे तो तेलंगाना की जनसंख्या को माइनस करना पड़ेगा। इसका मतलब भारत के टोटल राज्यों के हिसाब से पांचवें नंबर पर पहले आंध्र प्रदेश हुआ करता था, लेकिन अब पांचवें नंबर पर आ चुका है मध्य प्रदेश, जो कि पहले छठे नंबर पर था, क्योंकि आपको पता है ना कि आंध्र प्रदेश से अलग हुआ है तेलंगाना, तो उसका नंबर अलग चला जाएगा। तो मध्य प्रदेश की टोटल पॉपुलेशन जो है सात करोड़ पच्चीस लाख संतानवे हज़ार पाँच सौ पैंसठ टोटल जनसंख्या यहाँ पर मिलेगी आपको। वहीं तमिलनाडु जो आठवें नंबर पर सातवें नंबर पर आता है, वो है आपका सात करोड़ इक्कीस लाख अड़तीस हज़ार नौ सौ अड़तीस के अट्ठावन के आसपास यहाँ की जनसंख्या है। वहीं उसके बाद जो नंबर आता है आठवें नंबर पर वो है आपका राजस्थान, और राजस्थान है छः करोड़ छियानवे लाख इक्कीस हज़ार बारह यहाँ पर लोग रहते हैं। और वहीं कर्नाटक की बात करें तो कर्नाटक में भी छः करोड़ लोग रहते हैं, छः करोड़ ग्यारह लाख तीस हज़ार सात सौ चार लोग यहाँ पर रहते हैं। गुजरात जो दसवें नंबर पर आता है, सबसे बड़ा राज्य जनसंख्या की दृष्टि से, वहां पर मिलेंगे आपको छः करोड़ तीन हजार छः करोड़ तीन लाख तिरासी हज़ार छः सौ अट्ठाईस, छः करोड़ तीन लाख तिरासी हज़ार छः सौ अट्ठाईस लोग टोटल वहाँ पर रहते हैं। कहाँ पर? गुजरात में रहते हैं। तो ये बड़े बड़े राज्य थे, दस राज्य जिनकी चर्चा हमने कर ली है, ये मेन मेन राज्य। तो आज के इस सेशन में जिसका नाम था जनगणना 2011, जनगणना 2011 में हमने भारत की 2011 की जनगणना के बारे में कुछ आंकड़े जो आपकी किताब में दिए गए हैं उन आंकड़ों पर हमने चर्चा की है। तो वहाँ हमने समझा कि भारत में सबसे ज़्यादा जनसंख्या कौन से राज्य में है और सबसे कम जनसंख्या कौन से राज्य में, उसके अलावा दुनिया की जनसंख्या का कितना हिस्सा भारत में है और 2001 के मुकाबले 2011 में जनसंख्या कितनी बड़ी है, ये भी हमने इसने चर्चा कर ली है। दोस्तों अगर आपको bihar board के लेक्चर जो हम लोग एक एक करके बना रहे हैं ये आपको यूट्यूब पे अगर सीक्वेंस में नहीं मिल रहे हैं तो घबराने की जरूरत नहीं, क्योंकि magnet brains आप लोगों के लिए लेकर के आया है दूसरा विकल्प जिसका नाम है magnet brains dot com. दोस्तों ये हमारी वेबसाइट है, आप चाहे तो हमारी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं, क्योंकि आपकी हमें आपकी आपको हमारी वेबसाइट जो है काफ़ी ज़्यादा ऑप्शंस यहाँ पर देती है, जहाँ आपको मिलेगा India's number one hundred percent free online educational platform, जो आपको सभी प्रकार के वीडियो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करता है। दोस्तों जैसे ही आप हमारी वेबसाइट पर जाएंगे वहां पर आपको अपना bihar board देख लेना है, जो कि यहां पर आपको मिलेगा पांचवें नंबर पर bihar board कक्षा एट टू कक्षा ट्वेल्व। तो bihar board पर जैसे आप जाएंगे वहां पर आपको कक्षा अपनी क्लास को सिलेक्ट करना, जैसे कि हम लोग class 8 पढ़ रहे हैं एसएसटी, तो class 8, एट पर जैसे आप क्लिक करेंगे वैसे ही आपके सामने कक्षा आठवीं के सारे टीचर आपके सामने दिखाई देंगे। अब बहुत ही आसानी से आप अपने विषय को चुन सकते हैं और जिस भी विषय को आपको पढ़ना है हर एक विषय के नीचे लिखा हुआ है लाल रंग में वॉच now, बस वॉच now पर क्लिक करें और सीधे पहुंच जाए आप हमारी लिस्ट पर, जहां पर आपको मिलेंगे सारे के सारे वीडियो। वॉच ऑल वीडियो के नीचे जैसे जाएंगे आपको सारी यूनिट वाइज वीडियो यहाँ पर दिखाई देना शुरू हो जाएंगे। अब क्या है, अब आपको जो भी यूनिट पढ़ना है, ये अपडेटेड फॉर्म में जो यूनिटें बनती जा रही हैं, चार यूनिट तक कंप्लीट हो गए तो चार यूनिट तक आपको मिल जाएगा। आप बस लेक्चर पर क्लिक करें, जैसे आप लेक्चर पर क्लिक करेंगे आपका वीडियो हो जाएगा शुरू। अब आप आसानी से अपने नोट्स बना सकते हैं, वीडियो को देख सकते हैं और अपने दोस्तों को भी इसके बारे में बता सकते हैं, क्योंकि दोस्तों magnet brains आप लोगों के लिए लेकर के आया है हंड्रेड परसेंट मुफ्त शिक्षा, जो class 8 से क्लास ट्वेल्व तक के सभी विद्यार्थियों को दी जाती है। और दोस्तों अगर आपको हमारे वीडियो और हमारा चैनल अच्छा लगा तो कृपया कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताएं। साथ ही साथ हमारे चैनल और हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, thank you very much.